Good morning students. Today in this video we'll learn about capacity. ये भी लेंथ मास की तरह ही है और सेम जो हम लोग लेंथ और मास में पढ़े थे वही चीज़ इसमें भी यूज़ होता है। बस फ़र्क ये है कि मास में हम लोग ग्राम यूज़ करते थे, स्टैंडर्ड यूनिट ग्राम था और लेंथ में मीटर था और ये कैपेसिटी में हम पढ़ेंगे लीटर, उसका स्टैंडर्ड यूनिट क्या है, लीटर। और जब भी किसी चीज़ लिक्विड चीज़ को मेज़र करना होता है हमें तो हम क्या यूज़ करते हैं, लीटर या फिर किलो लीटर, ठीक है। जैसे मिल्क हो गया, पेट्रोल हो गया, डीजल हुआ, वाटर हुआ, ये सब लिक्विड है। ये सब किसमें मेजर किया जाता है, लीटर या फिर किलो लीटर में। And the more units are millilitre, centilitre, decilitre, litre, decalitre, hectolitre and kilolitre. उसी तरह ही है जैसे मास और लेंथ में था। और स्टैंडर्ड यूनिट क्या है, लीटर है, जिसमें मिलीलीटर सबसे छोटा, उससे बड़ा सेंटीलीटर, उससे बड़ा decilitre, then D litre, then decalitre, then hectolitre and kilolitre, ठीक है। मिली से स्टार्ट हुआ, मिली सबसे छोटा और किलो सबसे बड़ा, and this is arranged in ascending order, ठीक है। मिलीलीटर को लिखते हैं एम एल, सेंटीलीटर को लिखते हैं सी एल, डेसीलीटर को लिखते हैं डी एल, लीटर को एल, डेकालीटर को डी ए एल, हेक्टोलीटर को एच एल एंड किलोलीटर को के एल, ठीक है। To convert higher unit to lower unit we multiply. Higher से लोअर जाना होता है तो मल्टीप्लाई करते हैं और लोअर टू हायर जाना रहता है तो डिवाइड करते हैं। The same thing is followed in this also, ठीक है। अब हम लोग कुछ एग्जाम क्वेश्चंस देखेंगे सेल्फ प्रैक्टिस इलेवन सी के। Question number one, sub question E, convert seven point eight five four kilolitre into litre, ठीक है। किलो लीटर को कन्वर्ट करना है किसमें, लीटर को, मतलब higher to lower, higher to lower. क्या करते हैं, हायर टू लोअर मल्टीप्लाई करते हैं। कितना स्टेप ऊपर जा रहे हैं, one two three, three step मतलब थ्री जीरो, थ्री जीरो किसमें होता है, थाउजेंड में। तो पहले क्या लिखेंगे, one litre is equals to, sorry one kilolitre, one kilolitre is equals to thousand litre, therefore seven point eight five four kilolitre में क्या हो जाएगा, seven point eight five four multiplied by thousand, ठीक है। तो अब डेसिमल को पहले इग्नोर करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, seven eight five four triple zero, तीन नंबर के बाद डेसिमल है तो यहाँ भी तीन नंबर के बाद डेसिमल देते हैं, तो क्या हो जाएगा, seven eight five four litre. उसी का क्वेश्चन नंबर वन का sub question H, one three seven point one thirty seven point three centilitre into decilitre. Centilitre को किसमें कन्वर्ट करना है, डेसीलीटर में कन्वर्ट करना है, मतलब lower to higher. Lower to higher के लिए क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो पहले क्या लिखेंगे, कितने स्टेप्स नीचे जा रहे हैं, वन स्टेप, तो टेन से डिवाइड करेंगे। That is one centilitre is equals to One by ten decilitre therefore one thirty seven point three centilitre में हो जाएगा क्या? One thirty seven point three divided by ten decilitre ठीक है? ये एक ज़ीरो मतलब एक नंबर के बाद डेसिमल, ये जो डेसिमल है और लेफ़्ट की ओर शिफ्ट कर जाएगा तो क्या हो जाएगा? Thirteen point seven three decilitre ठीक है? See the next question number three sub question A express in litre decilitre centilitre and millilitre और किसको एक्सप्रेस करना है? One thirty two point one five one eight litre five nine eight litre को। इसको एक्सप्रेस करना है किसमें? Litre decilitre centilitre and millilitre इसको पहले एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख लेते हैं तो क्या हो जाएगा ये? One thirty two litre plus zero point five litre plus zero point zero nine litre plus zero point zero zero eight litres ठीक है? नाउ ये जो डेसिमल है, हम लोग इस डेसिमल को हटाएँगे। तो ये 132 है तो 132 ही लिखेंगे। ठीक है? जब इस 0.5 है, एक नंबर के बाद डेसिमल है मतलब एक ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे that is ten से मल्टीप्लाई करेंगे। जब लीटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो किसमें बदल जाएगा? टेन से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसी लीटर में बदल जाएगा। That is multiplied by ten decilitre plus zero point zero nine litre है। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? दो नंबर पर डेसिमल है मतलब दो ज़ीरो that is hundred से मल्टीप्लाई करेंगे तो किसमें बदल जाएगा वो? सेंटीलीटर में बदल जाएगा। Will write it over here hundred centilitre plus zero point zero zero eight को मल्टीप्लाई करेंगे थाउज़ेंड मिलीलीटर से। ठीक क्या हो जाएगा? One thirty two litre plus five decilitre plus nine centilitre plus eight millilitre. ठीक है? मतलब वन थर्टी टू लीटर हुआ, फाइव डेसीलीटर हुआ, नाइन सेंटीलीटर हुआ और एट मिलीलीटर हुआ। ठीक है? See the next question number four sub question C using decimal notation express in litres हम लोग को सबको लीटर्स में एक्सप्रेस करना है। किसको? Two decilitre and eight millilitre को। तो डेसीलीटर को लीटर में कन्वर्ट करने के लिए कर, क्या करते हैं? डेसी को लीटर में करने के लिए एक नीचे आए that is divided by ten किए। तो लिखेंगे क्या? कि one decilitre is equals to decilitre को litre one decilitre is equals to one by ten litre therefore two decilitre में क्या हो जाएगा? Two by ten that will be zero point two litre ठीक है? अब एट मिलीलीटर को कन्वर्ट करेंगे लीटर में। ठीक है? मिलीलीटर को कन्वर्ट करेंगे लीटर में। तो कितने स्टेप्स नीचे आ रहे हैं? मिलीलीटर को लीटर में that is one two three that is hundred से डिवाइड करेंगे। तो पहले क्या लिखेंगे? One millilitre is equals to one by hundred नहीं one one two three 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 zero मतलब थाउज़ेंड थाउज़ेंड से डिवाइड करेंगे।
ठीक है? देयरफॉर एट मिलीलीटर में क्या हो जाएगा? Eight divided by thousand that will be तीन ज़ीरो मतलब तीन नंबर के बाद डेसिमल ये हो जाएगा zero point zero zero eight litre ठीक है? अब क्या करेंगे? दोनों को ऐड कर देंगे। Zero point two plus zero point zero zero eight ठीक है? That will be zero point two zero eight litres ठीक है? This was about capacity and your homework will be that you will be solving self practice 11c. That's all for today. Thank you.